या कौन सा ऐसा मंत्री है जो सरकार के खिलाफ दबे हुए शब्दों में बोल रहा है। वो अपनी भाषा में बोलते हैं कि बीजेपी के नियम के तहत ये रीति और रिवाज के कि नेताओं की इस सोच पर आपकी अपनी राय क्या है। उत्तर प्रदेश का एक ऐसा मंत्री है जिसने उत्तर प्रदेश सरकार के खिलाफ छुपे हुए शब्दों में बोलना शुरू कर दिया है। नमस्कार, मेरा नाम है DurgeshMishra, हाजिर हूं एक बार फिर से naye mudde के साथ में। अब आप ये सोच रहे होंगे कि उत्तर प्रदेश में ऐसा कौन सा मंत्री आ गया या कौन सा ऐसा मंत्री है जो सरकार के खिलाफ दबे हुए शब्दों में बोल रहा है। तो आप पूरा वीडियो अंत तक देखिए और बारीकी को समझिए कि क्या उत्तर प्रदेश के नेताओं को राजगद्दी पसंद है या कर्मभूमि का क्षेत्र। इस वीडियो को अंत तक देखिए और आप अपनी बात को comment बॉक्स में लिखकर यह बात जरूर बताएं कि नेताओं की इस सोच पर आपकी अपनी राय क्या है। तो नाम जान लीजिए, नाम उनका है नंद कुमार यानी कि nand gopal nandi। उनको नंदी को के नाम से भी जानते हैं और ये प्रयागराज से आते हैं। अब इनकी एक भाषा शुरू हो गई है। भाषा इस वजह से शुरू हो गई गलत तरीके से या दबे हुए शब्दों में बीजेपी को कोसने वाली। अब वो अपनी भाषा में बोलते हैं कि बीजेपी के नियम के तहत ये रीति और रिवाज के खिलाफ है। ऐसा बीजेपी ने क्या किया, ये आपके भी सवाल आ रहा होगा। तो बीजेपी के डिप्टी सीएम keshavprasadmaurya ने एक ऐसा नाम जोड़ दिया कि जिसके बाद nand gopal nandi को खलबली मच गई। और खलबली मचना भी स्वाभाविक है, क्योंकि शायद कोई नहीं चाहता कि वो जिस व्यक्ति से पहले आमने सामने की टक्कर कर रहा हो और वो वही व्यक्ति आकर गले में हाथ डालकर हमारे साथ बैठे, तो शायद ये बात सबको नागवार गुजरेगी। तो आखिरकार ऐसा क्या हुआ? रईस चंद शुक्ला एक नया नाम है बीजेपी पार्टी के लिए। ये पहले सपा पार्टी में हुआ करता था। 2022 के विधानसभा चुनाव में nand gopal nandi के खिलाफ रईस शुक्ला को खड़ा किया गया था समाजवादी पार्टी की ओर से और नंद कुमार nand gopal nandi बीजेपी की ओर से। हालांकि बुरी तरीके से हारे भी थे कौन, रईस चंद शुक्ला। लेकिन अब keshavprasadmaurya ने इनको अपनी पार्टी में ले लिया है और जैसे ही ये सूचना nand gopal nandi को मिली तो उनकी अब दबे हुए शब्दों में ये बात निकलकर सामने आने लगी कि ये बीजेपियों की रीति रिवाज के खिलाफ है, आला कमान को ध्यान देना चाहिए, अपनी भाषा में उन्होंने बोला। तो क्या अब इस चाल को बीजेपी अपने पायदान पे देखती है अपने फायदे के लिए, या nand gopal nandi अपने फायदे के लिए देखते हैं। अब जरा बारीकी को समझिए। nand gopal nandi नहीं चाहते थे कि प्रयागराज से रईस चंद शुक्ला को बीजेपी पार्टी में लिया जाए, क्योंकि आज अगर बीजेपी पार्टी में उसी विधानसभा में रईस चंद शुक्ला को अपनी तरफ से ज्वाइन कराती है तो आने वाले समय में nand gopal nandi की टिकट भी कट सकती है। कैसे? क्योंकि जिस सीट पर आमने सामने जो व्यक्ति चुनाव लड़ता है, विधानसभा हो या लोकसभा हो या अन्य भी नेताओं के जो चुनाव होते हैं, अगर उसी सीट से एक पार्टी दूसरे विपक्षी पार्टी के नेता को अपनी ओर कर लेती है तो अक्सर अगर इतिहास के पन्नों को कुरेदेंगे तो आने वाले समय में विपक्षी पार्टी के नेताओं को ही उस सीट पर खड़ा होना उचित मानती है। तो क्या ये बीजेपी का आने वाले समय में फायदा होगा या कैबिनेट मंत्री, मंत्री nand gopal nandi का? हालांकि जो बीजेपी में इस समय कवायद चल रही है वो ये चल रही है कि जल्द ही हो सकता है कि nand gopal nandi या तो अपने पद से इस्तीफा दे देंगे या कोई दूसरा रास्ता ढूंढेंगे। इस वीडियो में इतना ही। आपको क्या लगता है कि nand gopal nandi उत्तर प्रदेश के लिए कारगर काम करने वाले व्यक्ति हैं या रईस चंद शुक्ला के बारे में शायद आपने कम सुना होगा, उनके बारे में आप नहीं जानते तो मत लिखिए, लेकिन nand gopal nandi के बारे में आप ये जरूर लिखें कि क्या ये उत्तर प्रदेश में कारगर मंत्री हैं, यानी कि काम करने वाले व्यक्ति हैं या नहीं है। आप अपनी राय कमेंट बॉक्स में लिखें। इस वीडियो में इतना ही। आपको वीडियो में पसंद आया हो, कुछ समझ में आया हो तो लाइक comment शेयर करें और चैनल को नहीं सब्सक्राइब किया है तो सब्सक्राइब कर छोटी सी बेल आइकन पर ऑल पर क्लिक जरूर करें। और हाँ, हमारे फेसबुक, ट्विटर और इंस्टाग्राम को भी फॉलो करें, जिससे कि आपको naye mudde के साथ में नई नई जानकारियों के साथ कुछ ना कुछ जानकारी जरूर होगी। नमस्कार।